हेलो व्रिवन आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है सो सीब्य सीरी का जो ओफिशियल हिंट देनी के लिए बच्चों के लिए जो जारी किया गया है ना किस तरीकी से वरना चाहिए डीटेल में आपको समझाने वालूंगा कोई भी नॉलेज आपको अधुरी नहीं रहेगी ठीक है मैंने बहुत सी वीडियो देखें लोगों के अधुरी अधुरी चीज़े वीडियो बना रहे बस इस वीडियो में पूरा नॉलेज दूँगा तो सबसे पहले देखो यह क्लास टेंथ लुटल दोनों के लिए और यह सी बेसी बूर्ट जो अभी टर्म वन का हमारे एक्जाम होने वाला उसकी पॉइंट देखो सबसे पहले बेसिक चीज़े क्या करनी और क्या नहीं करनी वो भी मैं आपको बताऊंगा सबसे पहले बेस आप पर बार ही बढ़ जाएगी आपको दोबारा उमर्षट नहीं मिलेगी ठीक आप फेल हो जाओ इसी दिसी बात हैं अगर आप इन चीजों को मिस्टिक करोगे तो पहले ही आपको एक्जाम में जाना पड़ेगा और आपको पहले ही उमर्षट दिये जाएगी और उसको क 1, 2, 6, 8, 1, 4, 5, 8 ऐसे भी लिख सकते हो आपको जो अच्छा लगे वह ऐसे लिख सकते हो ठीक है फिर उसके बात क्या होगा जो भी आपका एक्जाम जिसका दिन होगा जैसे आप कोई भी एक्जाम दे रहे हो X, Y, Z ठीक है तो उस डेट को यहां मेंशन किया जाएगा फ्रा लिखना पड़ेगा आपको और उसका नाम पूरा अच्छे से capital letter में लिखना होगा ठीक है capital letter में लिखना होगा ice repeat ठीक है उसके बाद जो भी subject का आप exam दोगे ठीक है उसका विशय का जो code है वो code proper लिखोगे subject code आपको दिये गए होंगे ठीक है वो subject code आपको proper यहां देखके लिखना है उसके बाद आपका जो नाम है उसे भी आपको capital letter में लिखना है जैसे यहां लिखा हुआ cbc कहीं यही है राजेश कुमार proper लिख दिया उसके बाद आपके पापा का नाम क्योंकि कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनके name same होते हैं तो पापा का नाम लिखा जाता है इस वज़े से और पापा गर्न हम लिखेंगे वो भी capital letter में फिर आपका जो school है school code जो विद्याले जो आपका नाम है आपका वो आपको उस आपकी विद्याले का code आएगा और उसकी बाद उसका पूरा नाम आएगा capital letter में ठीक है इसकी अच्छे से पहले घर में भी practice कर लेन वहां पर कोई भी mistake ना हो पाए उसके बाद आपकी जो ओमेर शीट होगी वो नंबर यहां रहेगा आपको जो question paper दिया जाएगा यह बाद में मरा जाएगा ठीक है पहले तो यह मिल जाएगी फिर आपको question paper मिलेगा उस question paper में ना paper का code होगा उस code को आपको यहां पर properly लिखन है ध्यान से देखते हुए लेखना है बच्चो पहले ही बोल रहा हूं थोड़ी सी गलती भी नहीं होनी चाहिए ठीक है उसके साथ-साथ ठीक है यह कुछ चीजे हैं जैसे कि कई बच्चे न और यह wrong method और correct method है देखो कैसे करना है एक साथ दो-दो पे गोला नहीं बना जैस नहीं होगा ठीक है इसके लिए थोड़ा भी असी बीसी ने कुछ सुधार किया है जो आपको बहुत मजा आएगा सुनके जानने के बाद correct method किया है देखो और एक चीज मैं आपको बजाना चाहूंगा थोड़ा बहुत हो मैं जैसे मिले ऐसे से कर दिया ऐसे यह काउंट नहीं होगा आपको अगर फिल करना है तो पूरा प्रॉपरली फिल करना है ऐसे और आपको ब्लैक पैनल लेना है ठीक है उसमें मेंशिन किया होना हाफ नहीं बरना है पूरा गोल करना ही देखो इस तरीके से नहीं बरना है ठीक है पूरा अगर ले रहे हो तो उसको पूरा सरकर बना हो जैसे इस तरफ दे रखाए है क्लियर यहां तक चीज समझ में आगई अब देखो क्या है कोशिन पेपर में ना देखो 50 MC को तो हम अटेंड करने लेकिन पचास ही कोशिन नहीं आएगे आपको चॉइस भी मिलती है तो कुशन जाधा होंगे ठीक है उसी के शाब से 60 को मिलेंगे ठीक है यहां दिख रहे है आपको 60 कुशन आपको मिलेंगे एक्जैम में तो उसी हिसाब से आपको करना बढ़ेगा अब क्या चीज देखो बच्चों जैसे आपका पहला कुशन है और इस चीज क्या है ना कभी कभी हम सुप कुशन पर कर रहे होते हैं हमारा आंसर फर्स्ट का ए है तो हम हड़ बलाट में सेकेंड का यह लगा देते हैं तो यह चीज दियान रखना जब एक्जाम में बैठे हो तो एकदम काम रखना है मैं दर सिंग दोनी की तरह पर दिमांग को शांद रखना है ठीक है तभी आपके सारे कुशन सही होंगे और आपके आंसर भी सही होंगे नहीं तो फर्स्ट का ए है आप सेकेंड का यह लगा दे ठीक है आपने क्या किया आपका option number B correct है आपने यहां पर B फुल कर दिया ठीक है आपने B पर यह कर दिया फिल कर दिया और आपको यहां छोड़ दिया लेकिन बाद में जाकर अब यह भरना नहीं है एड़ आपको बाद में जाकर रेलाइस होगा यार इसका तो मैं इसी मैं तो B भर दिया लेकिन इसका अंसर दो B नहीं है इसका अंसर तो D है अब तुम ऐसे अगर D गोला कर दे होगे तो मैं गलती हो जाएगी इसी वज़े से CBSC न क्या बोला है जो आपका सही आंसर है अचाहिए आपने एक बार किया तो उस आंसर B को भी यहां लिखना होगा इस बॉक्स में कि option number B मेरा सही है ठीक है suppose करो आपका 20 यहां पर लगाने के बाद आपको लग रहा है कि यह B सही नहीं है तो B इसलिए आंसर पहले मत लिखना इस box को पहले मत वरना आपको box जैसे यह C option सही लग रहा है तो आप यहां पर C लिख देना तो आपने अगर यहां इसी वज़े से OMR sheet आपकी computer में चेक नहीं होगी आपके teacher चेक करेंगे क्योंकि अकर OMR sheet computer में चेक होती न तो यह सब scan होता है वहां पर बट इसी वज़े से I think इस बार आपके teacher ही आपके OMR sheet को चेक करेंगे ठीक है और एक चीज क्या है कि जैसे कि 60 कोशन है आप 60 तो करोगे से नहीं करें तो इस house tap में पाच्वे को फिल करना होगा इसका मतरी है कि आपने पाच्वा कुशन नहीं किया है यह आपकी choice थी ठीक है सबसे बढ़िया किया है इस चीज को ध्यान में रख विया और आपको पते ही मैंने क्लास 10 के सारे 12 के सारे सब्सक्राइब करना अब आगे क्या बात है यहां लिखना है यह चीज सबसे बढ़िया किया है जो मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगा है इस वज़े से कई बच्चों के कोशिन गलत हो जाते हैं और टिप्स क्या है बच्चों एक्जाम में आपको कोशिन कोई भी नहीं चोड़ना है ठीक है सारे कुशिन करने है सारे ठीक है अगर एंड में आपको नहीं भी आता तो जाएम आता दी बोलके भी लगा के ज़रूर आना चोड़ना मत चोड़ो के तो आपका गाता होगा फिर उसके आपको नमबर नहीं मिलेंगे क्योंकि माइनस मार्किंग तो है तो इसी वज़े से आप ज़रूर करना, कोई कुशन छोड़ना नहीं है, ठीक है बच्चों, और उसके बाद क्या है न, यहां पर यह जो बॉक्स होगा, यहां पर आपको लिखना पड़ेगा, I confirm that all particular given above are correct, मतलब जो भी आपने उपर जो information दे रखिये, वो आपको खुद से य आपके signature यहां पर आएंगे, ठीक है, चलते हुए हाथ से, इसका मतलब signature करना है, कोई thumbprint नहीं आएगा, आपके proper signature होगे, जो आपने form में भरा है, ठीक है, उसके बाद बाकी जो number questioner, answer वो तो बो देगे, बाकी signature वगेरा जो वो तो examiner करेगा, इन चीजों को आपको ध्यान म अगर examiner phone नहीं है,